ओम शान्ति, तीन जैनुरी की शुरुवदान में आप सब कसोगत है, मन मना भव जो भगवत कीता का जो एक मूल मंत्र है, वो हमें कहता है कि मन को मनाओ और एक भगवान में लगाओ, तो प्रमात्मा कहते हैं इस वरदान में भी कि मालिकपन की स्थिती, स्री मालिकपन की कि मैं जो आत्मा हूं मैं इन कर्मेंद्रियों का मालिक हूं ये पांच जो कर्मेंद्रियां हैं कर्म करने वाले इंद्रियां ज्यान इंद्रियां भी हैं इसमें उन सब का मैं मालिक हूं उनको मैं जैसे चाहूं वह वैसे चलाओ आंखों को जो देखना चाहूं उनको आंखों कि स्मृती द्वारा मन मनभव की स्तिती बनाने वाले master första शक्तिवान भवा सदा ये स्म्रती emerge रोपicate रहे, कि मैं आत्मा करावनाहार हूं इस शेरिर के द्वारा मैं कर्म करने वाली रहे हैं मालिक हूं इसकी विशेश आत्मा master starv 是क्तिवान हूं मैं मविशेश आत्मा हूँ और मास्टर सर्व शक्तिवान हूँ तो इस मालिकपन की स्मृति से मन बुद्धी और संसकार अपने कंट्रोल में होंगे अगर मैं कहूं कि मैं शक्ति वर शाली नहीं हूँ लोग कहते थें कुछी चीज़ और मुझे बुरा लगजाता है लोग ऐसे कहते है तो मैं कोई अससे लगता है या यह feeling आती है ऐसे नहीं करना चीभ पत करो इसे मत करो चुप शाप रहो शांत रहो तो परवादों कहते है इसका मतलब कि आप सर्वशक्तिवान नहीं हो लोग आपके उपर कंट्रोल कर रहे हैं आप कंट्रोल नहीं कर रहे हो तो सर्वशक्तिवान हूँ, मास्वर सर्वशक्तिवान हूँ विशिश आत्मा हूँ मतलब कि मैं अपना कंट्रोल अपने उपर ले रहा हूँ उपस लोग क्या करते हैं वो समझे एफेक्ट नहीं पड़ता है तो पर मतलब कहते हैं मैं अलग हूँ और मालिक हूँ इस मृति से मनमना भव की स्थिती सहज बन जाएगी मैं अलग हूँ आत्मा इस शरीर से अलग इस मृति से मनमना भव की स्थिती सहज बन जाएगी यही नियारेपन का भ्यास करमातीत बना देगा तो एक level है यह एक stage है इसमें और भी बहुत सारी stages आती है लेकिन मुख्य के है मैं आत्मा इस शरीर के द्वारा कर्म करने वाली अलग आत्मा हूँ अगर शरीर समझा तो फिर automatically चीजें वस्तुएं स्थान विक्ति की सारी चीजें याता हैंगी लेकिन जैसे आत्मा समझ अपने आपको तो मैं इस शरीर के द्वारा कर्म कराने वाली आत्मा हूँ मैं डेटाच्ट हूँ मैं अलग हूँ यह सब कुछ सिखा जाते है ब्रह्मा कॉमारी उसमें आप जाम हुआंग।